Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे यूनिट वन, ओके। और पिछले क्लास में हम लोगों ने देख लिया था numbers up to nine lakh ninety nine thousand nine hundred ninety nine, okay. तो ये जो है नंबर्स अप टू हमारा नाइन लाख, ओके। तो ये जो नंबर है इसके बेसिस पे यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हम लोग को दिए हुए हैं। तो आइए हम लोग ये सारे प्रॉब्लम्स को पहले सॉल्व कर लेते हैं और इसके बाद हम लोग वर्कशीट वन की बात करेंगे। तो यहाँ पे कहता है write the period, place and place value of the encircle digit in the following numerals, okay. तो क्या होता है प्लेस वैल्यू, ये हम लोग पहले जान लें। ये देखिए हमारे पास चार्ट है, ओके। ये है हमारा प्लेस वैल्यू और आ, जो अपना पीरियड है उसका। तो ये जो हमारा है लैक्स, ये थाउजेंड्स, ये वंस, ये हमारे क्या हैं, ये हमारे पीरियड्स कहलाते हैं, ओके। और यहीं पे हम बात करते हैं, जस्ट इसके नीचे लिखा हुआ है टेन लैक्स, है ना, lakhs, ten thousands, thousands, hundreds, ones, tens, ones, ये हमारे क्या हैं, ये हमारे हैं प्लेस, ये सब हमारे क्या है ना, प्लेस है, ओके। ये हम लोग नोट कर लेंगे। तो ये हमारा यहाँ पे है, आ, इसी चार्ट के हेल्प से ना हम लोग यहाँ पे सारे डिजिट्स के क्या लिखेंगे हम लोग, प्लेस, पीरियड और प्लेस वैल्यू को भी हम लोग नोट कर लेते हैं। तो आइए यहाँ पे हम फर्स्ट देखेंगे हमारे पास क्या है ना, ए नंबर पे। तो ए नंबर पे जो है उसका हम पहले यहाँ पे लिखेंगे। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं ना, एट को क्या किया गया है, सर्कल किया गया है, ओके। तो हमको एट का क्या लिखना है, एट का हमको लिखना है पीरियड और प्लेस और प्लेस वैल्यू लिखना है, ओके। तो यहाँ पे एट का हम पोजीशन देख लें, ये आता है वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, है ना, थाउजेंड पे आ रहा है तो इसका पीरियड क्या हो गया ना, थाउजेंड हो जाएगा, ओके। तो हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं थाउजेंड, आइए ये हम नोट करेंगे थाउजेंड, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, थाउजेंड हो गया इसका पीरियड। अब आते हैं हम इसका प्लेस की बात करते हैं। तो प्लेस पे आप देखिए ये कौन सा है, ये थाउजेंड प्लेस पर है। फिर से तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, थाउजेंड नोट कर लेते हैं, ओके। इसका प्लेस भी हो गया। अब प्लेस वैल्यू हमको चाहिए, क्या चाहिए, प्लेस वैल्यू। तो जिस डिजिट का हमको प्लेस वैल्यू लिखना है पहले वो डिजिट को हम नोट करते हैं। तो ये डिजिट हमारा एट है तो हम एट यहाँ पे नोट कर लिए। अब एट के राइट साइड जिस डिजिट का हमको लिखना है प्लेस वैल्यू, उस, उसको नोट करने के बाद उसके राइट साइड कितने डिजिट्स हैं उतने ज़ीरो हमको पुट करने हैं। तो यहाँ पे थ्री डिजिट्स हैं, वन टू थ्री, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे थ्री डिजिट पुट करेंगे, तो ये थ्री जीरो पुट करेंगे। तो ये हमारा क्या हो गया एट थाउजेंड, ये क्या हो गया हमारा एट थाउजेंड। तो हम यहाँ पे एट थाउजेंड हम नोट कर सकते हैं। ओके, ये हमारा क्या हो गया, ये हो जाता है प्लेस वैल्यू। तो इस तरह से हमारा फर्स्ट नंबर कंप्लीट हो गया। अब हम आ जाते हैं बी नंबर की ओर। ओके, तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं ना, यहाँ पे जीरो को सर्कल किया गया है, तो हमको जीरो का क्या लिखना पड़ेगा, जीरो का लिखना पड़ेगा पीरियड, प्लेस और प्लेस वैल्यू। तो यहाँ पे पीरियड हम देख लें, ये कौन सा पोजीशन पे आ रहा है, फोर्थ पोजीशन पे। तो ये क्या हो जाएगा इसका, ये देखिए थाउजेंड थाउजेंड है। ओके, हमारा ये क्या हो रहा है ना थाउजेंड, तो हम क्या नोट कर लेते हैं यहाँ पे पीरियड पे थाउजेंड नोट कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल है। और प्लेस भी हमारा इसका क्या होगा, थाउजेंड ही होगा। लेकिन हम प्लेस वैल्यू की बात करेंगे तो जीरो हमारा कहीं भी रहता है उसका प्लेस वैल्यू जीरो होता है, आप याद रखिएगा। ओके, तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, जीरो इसका प्लेस वैल्यू। तो यहाँ पे हमको सी नंबर पे एट देख रहे हैं ना, एट को क्या किया गया सर्कल, तो एट का हमको लिखना है प्लेस वैल्यू। ओके, तो ये कौन सा पोजीशन पे है, ये देखिए वंस और ये टेंस है ना। तो आइए हमारे पास ये चार्ट है, आप देख लीजिए इस चार्ट में आपको कहाँ पे दिख रहा है, ये देखिए हमारा जो है ये हो जाएगा इसका प्लेस और ये हो जाएगा इसका पीरियड। ओके, तो वंस हो जाएगा पीरियड और इसका प्लेस क्या हो जाएगा, टेंस हो जाएगा। तो आइए हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, ये हमारा हो जाता है पीरियड में हमारा हो गया वंस, ठीक है, वंस हमारा पीरियड हो गया और प्लेस क्या हो गया इसका, टेंस हो गया। और अगर हम प्लेस वैल्यू की बात करें तो हम पहले एट नोट करेंगे और इसके बाद यहाँ पे एक डिजिट है राइट साइड, तो हम लोग एक जीरो पुट करेंगे। तो ये क्या हो गया, एटी हो गया इसका प्लेस वैल्यू। ओके, इस तरह से हमने यहाँ पे सी नंबर को बना। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो कि है हमारा डी, ये हमारा सी नंबर हो गया, डी नंबर पे आ जाते हैं। ओके, ये डी नंबर पे फिर हमको यहाँ पे क्या लिखना है, पीरियड लिखना है। तो हमारा पीरियड में क्या हो जाएगा, ये देखिए कौन सा पोजीशन पे, ones, tens, hundred, okay, thousand, ten thousand, lakh. तो ये लाख प्लेस पे है, आप देख लीजिए ये हमारा है। ओके, अब यहाँ पे हमारा ये लाख हो गया है, तो लाख क्या हो गया इसका पीरियड हो गया और प्लेस क्या हो जाएगा, इसका प्लेस हो जाएगा फिर से लाख ही हो जाएगा। तो आइए हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं और ये हमारा हो गया पीरियड। पीरियड में हम नोट करेंगे क्या, लाख नोट कर लिए। ओके, और इसका प्लेस भी क्या होगा, इसका प्लेस भी लाख ही होगा। और प्लेस वैल्यू लिखना है तो पहले हम यहाँ पे किसका निकालना है हमको, कौन सा डिजिट का हमको निकालना है, फोर का। तो पहले हम फोर नोट किए और इसके बाद कितने डिजिट्स हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं टोटल फाइव डिजिट्स हैं, है ना। तो फाइव जीरो यहाँ पे पुट करेंगे, one two three four five. तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया फोर लाख, ठीक है। फोर लाख हम चाहें तो यहाँ पे नोट भी कर सकते हैं, यहाँ पे ऐसे भी छोड़ देंगे तो भी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं ई नंबर पे, तो यहाँ पर फिर से हमको लिखना है पीरियड और प्लेस, ओके। तो आइए नोट कर लें। तो आप देखिए इसका पीरियड क्या हो जाएगा, इसका पीरियड हो जाएगा हमारा वंस, ठीक है। वंस क्या हो जाएगा, इसका पीरियड हो जाएगा। और इसका प्लेस क्या हो जाएगा, प्लेस हो जाएगा टेंस, ठीक है। तो आइए हम नोट करते हैं यहाँ पे पीरियड के जगह पे वंस, ओके। और प्लेस क्या हो जाएगा इसका, प्लेस हो जाएगा इसका टेंस प्लेस, ठीक। और प्लेस वैल्यू तो हम यहाँ पे टू पुट किए और इसके बाद यहाँ पे एक ही डिजिट हमको दिख रहा है तो हम एक जीरो लेंगे, that is twenty. तो ट्वेंटी हम यहाँ पे नोट भी कर सकते हैं, ओके। चलिए इस तरह से नेक्स्ट हमारा जो है एफ नंबर पे, यहाँ पे हमको नोट करना है पीरियड और प्लेस। तो ये फाइव को यहाँ पे किया गया है, आप देखिए फाइव को यहाँ पे सर्कल किया गया है, तो फाइव का पीरियड हमको क्या मिलेगा, तो यहाँ पे हम लोग काउंटिंग कर लेते हैं। ये हो गया वंस, ये टेंस, ये हंड्रेड, थाउजेंड, ये टेन थाउजेंड। तो टेन थाउजेंड कौन सा पीरियड में आता है, ये आप देखिए यहाँ पर टेन थाउजेंड आपका थाउजेंड पीरियड में आता है। तो पीरियड यहाँ पे हमारा क्या हो, तो पीरियड हमारा पे यहाँ पे हो गया थाउजेंड, ओके, नोट कर लिए। और प्लेस क्या हो गया, प्लेस हो गया हमारा टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड, ओके। और यहाँ पे प्लेस वैल्यू क्या होगा, तो ये देखिए फाइव हम लोग नोट कर लिए और फाइव के बाद यहाँ पे कितने जीरो लगाएंगे, फोर जीरो लगाएंगे, क्यों, चूँकि फोर डिजिट है तो फोर जीरो लगाने पर ये क्या हो जाता है, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है क्वेश्चन नंबर वन। अब चलिए हम क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों से कहता है rewrite the following in ascending order, okay. ये जो नंबर्स दिए हुए हैं इसको हमको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है पहले छोटा नंबर लिखना है और फिर बढ़ते हमको जाना है, बढ़ते हमको जाना है, ओके। तो आइए हम एक एक करके सेकंड नंबर क्वेश्चन को करते हैं। तो यहाँ पे सबसे छोटा नंबर क्या है, ये देखिए forty three thousand eight hundred sixty five. तो सबसे पहले हम यही नोट करेंगे यहाँ पर forty three thousand eight hundred and sixty five, ये नोट कर लिए। इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो लेस देन का सिंबल यूज करेंगे।
तो ये हमने यहाँ पे लेस देन का सिंबल यूज कर लिया। ओके, ये जो सिंबल हम दिए ये क्या है हमारा लेस देन का सिंबल है। ओके, इसको हम लोग लर्न जानते हैं, है ना, ये लेस देन कहलाता है हमारा, आ, ये कहलाता है लेस देन। ठीक है, ये हम लोग लर्न करेंगे। तो ये सिंबल लेस देन हो गया। इससे ज़रा थोड़ा सा बड़ा नंबर कौन सा है, तो थोड़ा सा बड़ा नंबर हमारे यहाँ है, ये देखिए, ये है हमारा four lakh thirty eight thousand six hundred fifty four. तो हम इस नंबर को नोट करेंगे, है ना, four lakh, okay, four lakh thirty eight thousand six hundred and fifty four. फिर से यहाँ पे लेस देन का सिंबल डालेंगे, तो ये लेस देन का सिंबल हमने दे दिया। अब फिर अगला नंबर नोट करेंगे, अगला नंबर कौन सा आएगा, four lakh thirty eight thousand eight hundred and fifty four. इसको नोट करते हैं और इसके बाद फिर से हम यहाँ पे लेस देन का सिंबल डालेंगे और इसके बाद सबसे लास्ट में हम किसको नोट करेंगे, तो four lakh eighty three thousand six hundred and fifty four. Okay, ये नंबर हम नोट करते हैं। तो ये हमने नोट कर लिया और इस तरह से हमारा जो है ये सारे के सारे नंबर असेंडिंग ऑर्डर में आ चुके हैं। ओके, हमने क्या किया है, छोटा से लेके बड़ा की ओर बढ़ लिया है, स्मॉलर टू ग्रेटर। ओके, चलिए हम अभी सॉल्व करेंगे यहाँ पे बी नंबर। बी नंबर में जो नंबर है उसको हम अरेंज कर लेते हैं। तो बी नंबर में हमारा सबसे छोटा नंबर क्या है, ninety one thousand eighty nine. तो हमने यहाँ पे नोट कर लिया, ये देखिए ninety one thousand eighty nine. Okay, इसको नोट किया और इसके बाद दूसरा नंबर क्या होगा, ये देखिए दूसरा नंबर है nine lakh ten thousand eight hundred forty nine. तो हमने दूसरा नंबर यहाँ पे नोट किया है nine lakh ten thousand and forty nine. Okay, ये नोट कर लिए और इसके बाद थोड़ा सा बड़ा हम देखेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे मिल जाएगा nine lakh fourteen thousand eighty nine. तो हमने फिर से इसको नोट किया यहाँ पे, है ना, nine lakh fourteen thousand eighty nine. Okay, और लास्ट में हम यहाँ पे देख रहे हैं कि सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, तो ये हमारे पास है nine lakh nineteen thousand eighty nine और इसको हमने सबसे लास्ट में यहाँ पे नोट कर लिया nine lakh nineteen thousand ninety eight है ये। ओके, सॉरी, ये कितना है, नाइन्टी एट है। तो इस तरह से हमारा ये भी अरेंज हो गया है असेंडिंग ऑर्डर में। तो आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। और अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम लोगों से कहता है write the write the number names for the following numerals. ये जो न्यूमरल्स हमको यहाँ पे दिए हुए हैं सभी का क्या करना है, हमको नेम्स लिख देना है। तो बहुत ही इजी है, आइए हम लोग नोट कर लें। तो यहाँ पे पहला जो हमारे पास है ये क्या है, fifty three thousand seven hundred and one. तो हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं fifty ओके, फिफ्टी थ्री है ना, fifty three thousand, okay, fifty three thousand और क्या है सेवन हंड्रेड वन। तो हम यहाँ पे फिर लिखेंगे seven hundred, seven hundred one, okay, ये हमारा हो गया ए नंबर। चलिए बी नंबर पे नोट कर लेते हैं। तो अगला नंबर हमारे पास क्या है, देखिए ये हमारे पास है ninety one thousand one, okay. ये जो जीरो जीरो है इसको हम यहाँ पे नहीं नोट करते हैं, हाँ जीरो जीरो का नाम नहीं लिखना है। तो हमारा क्या हो गया, ये, ये हो गया नाइन्टी वन थाउजेंड और हम यहाँ पे सिंपली लिख देंगे वन, ओके। तो ये हमारा पूरा नेम कंप्लीट हो गया नाइन्टी वन थाउजेंड वन। ये हमको यहाँ पे जीरो जीरो का नाम नहीं नोट करना है। ये देखिए हमारा क्या है ना, ये हमारा है एट लाख और ये जीरो एट है, तो जीरो को तो लिखना नहीं है, तो हमारा एट कौन सा प्लेस पे है, एट हमारा थाउजेंड प्लेस पे है। तो हम क्या लिखेंगे eight lakh eight thousand eight hundred and eight. तो एट लाख लिखें, उसके बाद हमको क्या लिखना है, फिर से लिखना है यहाँ पे eight thousand, okay, eight thousand note किए और हमको यहाँ पे नोट करना है एट हंड्रेड एंड एट। तो हमने यहाँ पे नोट कर लिया एट, फिर हम लिखेंगे एट हंड्रेड एट, ओके। तो इस तरह से ये हमारा नेम पूरा कंप्लीट हो गया eight lakh eight thousand eight hundred eight, okay. तो हमारे पास डी नंबर क्या है, ये देखिए फोर लाख, फोर लाख, ये फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड और ये क्या है फोर हंड्रेड एंड फोर। तो हम यहाँ पे नोट कर देंगे four lakh forty thousand four hundred and one, ये फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड और फिर क्या है फोर है, ओके। तो इस तरह से हमारा कंप्लीट हो गया four lakh forty thousand four hundred four, ये हमारा नेम कंप्लीट हो गया। चलिए नेक्स्ट हम यहाँ पे देखेंगे ई नंबर पे, और ई नंबर पे हमारा क्या है, तो ये देखिए जीरो जीरो है, इसको आपको नहीं लिखना है। तो आप देखिए नाइन कौन सा प्लेस पे है, नाइन आपका लाख प्लेस पर है। तो आप यहाँ पे क्या नोट करेंगे, आप यहाँ पे नोट करेंगे nine lakh, okay, nine lakh note कर लिए। और इसके बाद ये आपका लास्ट में नाइन है तो वंस प्लेस पे है, तो नाइन लाख नाइन हमारा हो गया आंसर, ओके। लास्ट हमारे पास एफ नंबर पर है, तो आप यहाँ पे देखिए ये क्या है, सिक्स आपका लाख प्लेस पर है और ये एट आपका थाउजेंड प्लेस पर है। तो हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स लाख, सिक्स लाख और ये हमारा हो गया एट थाउजेंड। तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं eight thousand, okay, eight thousand note किए। और लास्ट में क्या है, ये हमारा थ्री हंड्रेड सिक्सटीन, तो नोट कर लेते, तो ये हमने नोट कर लिया थ्री हंड्रेड सिक्सटीन, ओके। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया, यहाँ पे नेमिंग हमने नोट कर लिया है सारे नंबर का। और चलिए लास्ट एक क्वेश्चन और है, उसको भी हम देख लेते हैं।
और ये लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है फिल इन द ब्लैंक्स, है ना, इसको हम फिल कर लें। तो कहता है the smallest five digit numeral. तो फाइव डिजिट का सबसे छोटा नंबर क्या होता है हम लोग जानते हैं, वन दे करके यहाँ पे फोर जीरोज पुट करेंगे, ये क्या हो गया हमारा वन लाख हो गया, ओके। और दूसरा हमारे पास है successor of ninety nine thousand nine hundred one. Successor का मीन्स क्या होता है, वन ऐड कर देना है, ओके। तो आप इसमें से अगर वन ऐड करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको यहाँ से मिल जाएगा वन लाख। तो आप यहाँ पे वन लाख ऐड कर लीजिए, ओके, वन लाख पुट कर दीजिए, ठीक है, वन लाख हमने पुट कर दिया है। और यहाँ पे अगला जो है ये कहता है numeral four, four lakh four, four lakh four हमको दिखाना है। तो हम लिखेंगे फोर, उसके बाद यहाँ पे जीरो जीरो, फिर जीरो जीरो और ये फोर, ये हमारा क्या हो गया फोर लाख फोर हो गया। फिर अगला हमारे पास है ये one lakh equal to thousand, one lakh equal to कितना थाउजेंड होगा, तो वन लाख इक्वल टू होता है हंड्रेड थाउजेंड। तो हम यहाँ पे नोट कर लेंगे hundred thousand is equal to one lakh. और इसको हमको यहाँ पे ऐड करके दिखाना है, ये जो नंबर है इसको हम ऐड कर लेंगे, ये एक्सपेंडेड फॉर्म में है, ओके। तो इसको हम ऐड कर लें तो हमारा क्या आ जाता है, तो ये हमारा आएगा यहाँ पे थ्री नोट कर लिए और फिर ये जीरो एट, ओके, और इसके बाद फिर यहाँ पे जीरो आएगा, फाइव और वन आएगा। ये हमारा क्या हो गया three lakh eight thousand fifty one. तो इस तरह से हमने यहाँ पे सारे फिल इन द ब्लैंक्स को कंप्लीट कर लिया है और यहाँ पे Introduction पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.